आज से हम एक न्यू laravel project स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो प्रोजेक्ट का जो नेम है और डिस्क्रिप्शन है काफ़ी ध्यान से समझिएगा, क्योंकि हम इस प्रोजेक्ट में क्या करने वाले हैं, एपीआईज क्रिएट करेंगे, पर वो एपीआईज किसके लिए क्रिएट करने वाले हैं वो मैं आपको बताने वाला हूँ। प्रोजेक्ट का जो नेम है वो ये है कि get data from YouTube channel. देखिए यहाँ पर मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, क्योंकि मैंने अपने यूज़ किया हुआ है, तो इसलिए मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। ये प्रोजेक्ट काफ़ी बेनिफिशियल रहेगा जो बिगनर्स हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर होने क्या वाला है, हम YouTube चैनल का डेटा लेंगे। अब YouTube चैनल मैं मान के चलता हूँ जो भी इस लेक्चर को देख रहा है सभी के पास एक YouTube चैनल होगा, ठीक है। अभी आप क्या करिए कि आप उस पर दो या तीन वीडियोज डाल दीजिए या कुछ प्लेलिस्ट बना लीजिए, ठीक है। या जिनके पास मैं जानता हूँ बहुत से लोगों के पास ऑलरेडी प्लेलिस्ट होंगी और यूट्यूबर्स भी होंगे कुछ लोग, ठीक है। तो चिंता की बात नहीं है, यहाँ पर जो प्रोजेक्ट है काफ़ी यूजफुल होने वाला है। तो यहाँ पर हम क्या करने वाले हैं, जो चैनल होता है किसी का भी यूट्यूब चैनल हुआ, लाइक मेरा ही हुआ, तो मैं क्या करने वाला हूँ, अपने चैनल का डेटा लेकर के आने वाला हूँ, ठीक है। हम यहाँ पर एपीआईज क्रिएट करेंगे और एपीआईज की मदद से ही हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं, यूट्यूब का चैनल, you channel का जो यूट्यूब होता है यूट्यूब चैनल, उससे डेटा हम लेकर के आएंगे, ठीक है। तो इसके कुछ पॉइंट्स हैं जो कि आगे हम आगे के लेक्चर्स में हम कवर अप करने वाले हैं। फिलहाल में आज हम देखेंगे project setup, ठीक है। तो फर्स्ट जो पॉइंट होने वाला है, using API get YouTube channel all data. मतलब हम क्या करने वाले हैं, एक गूगल खुद प्रोवाइड करता है एक एपीआई, जिसकी मदद से हम क्या करेंगे, यूट्यूब चैनल से बोलेंगे कि भाई हमको डेटा दो, ठीक है। वो हम डेटा निकालेंगे। फिर हम क्या करने वाले हैं, सेकंड जो स्टेप होने वाला है, get all playlist of channel and save in database. हम क्या करेंगे, जितने भी उस चैनल से रिलेटेड जो जितनी भी प्लेलिस्ट बनी हुई है, लाइक मेरे चैनल की बात करूँ तो काफ़ी बनी हुई है, तो हम उनको क्या करेंगे, फैच करेंगे, एक एपीआई हम क्रिएट करेंगे और उन सभी को क्या करेंगे, हम डेटाबेस में सेव कराएंगे, ठीक है। फिर हम क्या करने वाले हैं, जो नेक्स्ट स्टेप होगा, get all videos using based on playlist ID and save in database, ठीक है। अभी यहाँ पर आपके पास कई प्लेलिस्ट होंगी, लाइक मेरे ही चैनल की काफ़ी प्लेलिस्ट है और उनकी भी काफ़ी वीडियोज हैं, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा, एक एक प्लेलिस्ट की आईडी के बेस पर मैं क्या करने वाला हूँ, उन सभी वीडियोज को अपने चैनल अपने डेटाबेस में क्या करने वाला हूँ, सेव करने वाला हूँ, ठीक है। फिर हम एक लास्ट जो पॉइंट है जो कि काफ़ी बेनिफिशियल है, और ये क्या है, बेसिकली हम एक सर्च फंक्शनलिटी क्रिएट करने वाले हैं जो कि यूट्यूब की एपीआई के पास जाएगा, मतलब यूट्यूब के पास जाएगा और वहां से क्या करेगा, वो डेटा को निकाल के देगा, ठीक है। हम एक ऐसी एपीआई सर्च क्रिएट करने वाले हैं, ठीक है। तो ये जो प्रोजेक्ट है ये बेसिकली आपका कहाँ कहाँ पर यूज हो सकता है वो मैं बेसिकली आपको बता रहा हूँ, जो मेरा पर्पस रहा है। बेसिकली मैं अपने वेबसाइट एंड ऐप्स इनमें यूज करना चाहता हूँ, ठीक है। I hope आपका जो है आ, कोई और पर्पस रह चुका हो, ठीक है। सबसे पहले तो देखिए गाइज, मैं यहाँ पर डेटाबेस क्रिएट करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ एपीआई आपको कहाँ से मिलेगी, ठीक है। अभी देखिए आपका जो भी अकाउंट है, जो भी आपने जिससे अभी आप यूट्यूब चैनल चला रहे हो उसमें क्या होगा, यहाँ पर जाइएगा console dot cloud dot Google dot com A P I library, यहाँ पर जाओगे तो आपको यहाँ पर नीचे आ जाना है और यहाँ पर जैसे आप नीचे स्क्रॉल करोगे, ठीक है, तो मैं यहाँ पर जो है नीचे स्क्रॉल करता हूँ तो देख पा रहे हो मेरे को यहाँ पर कई तरह के एपीआईज मिलती हैं। तो यहाँ पर आपको एक यूट्यूब मिल जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, YouTube data API V3, मैं यहाँ पर जो है API V3 को यूज करने वाला हूँ। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो आपको क्रेडेंशियल मिल जाएंगे, ठीक है, मेरे ऑलरेडी क्रिएटेड हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्रिएट करके बना नहीं रहा हूँ, आपका ऑलरेडी यहाँ पर बस मैं आपको बता रहा हूँ कि आप इस जगह जा करके क्रिएट कर सकते हो। यहाँ पर क्या होगा, आपको चैनल आईडी मिल जाएगी और चैनल आईडी तो आपको पता है कि आपको ऑलरेडी मिल ही जाती है, यूट्यूब की मिल जाएगी, ठीक है, ये आपको यूट्यूब की दे देगा बेसिकली, वहां से ये मतलब है, ठीक है, चैनल आईडी भी उसकी मिल जाएगी, ठीक है। तो ये था हमारे प्रोजेक्ट का स्ट्रक्चर कि हमारे प्रोजेक्ट का स्ट्रक्चर ये क्या रहने वाला है। अब हम बात करते हैं अपने प्रोजेक्ट का सेटअप हम क्या क्या करने वाले हैं, ठीक है। सबसे पहले तो हम अपना डेटाबेस सेटअप करेंगे। तो देखिए मैंने जो ऑलरेडी यूज कर रखा है ये अपने लिए, तो मैं आपको थोड़ा ओवरव्यू करा देता हूँ। तो मैंने यहाँ पर एक यूट्यूब डेटा नाम का डेटाबेस बना रखा है। इसमें क्या है, आपको दो टेबल्स मिलेंगे, table playlist and table playlist video. Table playlist में क्या होगा, यहाँ पर आपके पास डेटा है, ठीक है, यहाँ पर चैनल आईडी, प्लेलिस्ट आईडी, ठीक है, तो ये आपको सारा कुछ मिल जाता है, ठीक है। एंड then यहाँ पर आपको प्लेलिस्ट वीडियोस मिल जाएंगी। तो इस तरीके से हम डेटा को यहाँ पर क्या कराने वाले हैं, सेव कराने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए मैं क्या करूंगा, सबसे पहले एक न्यू डेटाबेस बनाऊंगा और फिर हम उसके ऊपर वर्क करेंगे, ठीक है। तो मैं एक न्यू डेटाबेस बना रहा हूँ, लाइक मैंने यहाँ पर इसका नेम रख लिया यूट्यूब प्रोजेक्ट, या कुछ भी रख सकते हो जो भी आप रखना चाहते हो। मैंने यहाँ पर एक न्यू डेटाबेस क्रिएट कर रहा हूँ यूट्यूब प्रोजेक्ट, जो कि मेरा यहाँ पर देख पा रहे हो आपको यहाँ पर लास्ट में बन चुका है, ठीक है। अब यहाँ पर एक मेरी प्लेलिस्ट नाम की एक टेबल बनने वाली है, तो जिसमें हमारी प्लेलिस्ट होंगी। तो बेसिकली आज हम पूरा का पूरा स्ट्रक्चर हम यहाँ पर देख लेंगे प्रोजेक्ट सेटअप का। तो इसका नेम होगा प्लेलिस्ट, ठीक है। और जिसमें क्या होगा, अभी हम यहाँ से गो कर देते हैं, तो इसमें हमें कुछ कॉलम्स हमें यहाँ पर बताने होंगे। प्लेलिस्ट की स्पेलिंग गलत है बेसिकली गाइस, प्लेलिस्ट, ठीक है, अभी ठीक है। यहाँ पर सबसे पहले आईडी होगी, फिर नेक्स्ट वन इज आपकी चैनल आईडी होगी, चैनल आईडी आपकी जो भी होगी, ठीक है, आपको लास्ट में देखने को मिल जाती है, ठीक है, मेरी भी आपको देखने को मिल जाती होगी, ठीक है। तो फिर next one is playlist ID की आपकी प्लेलिस्ट आईडी क्या है, ठीक है। प्लेलिस्ट आईडी के बाद आप यहाँ पर टाइटल रख सकते हो कि आपका टाइटल क्या है, ठीक है, वो आपने टाइटल रखा। फिर नेक्स्ट वन इज मैं ऐड करता हूँ, इसमें कुछ समथिंग टू थ्री ऐड किए, ठीक है। टाइटल के बाद आप क्या रखना चाहोगे, इसका डिस्क्रिप्शन आप क्या रखना चाहते हो वो डिस्क्रिप्शन आपने प्रोवाइड किया। फिर आपके थंबनेल्स आ जाएंगे कि भाई जो मेरा प्लेलिस्ट है उसके थंबनेल्स भी हो सकते हैं, तो वो आपने यहाँ पर प्रोवाइड कर दिए, ठीक है। एक होता है पब्लिश्ड एट, ठीक है। पब्लिश्ड एट से क्या होता है, बेसिकली यहाँ पर जब प्लेलिस्ट आपकी पब्लिश की गई है तब यूट्यूब पर कब आपकी पब्लिश की गई है उसकी बेसिकली डिटेल्स आपको ये बताता है, ठीक है, मतलब उसकी डेट बताता है। फिर next one is created at and updated at, तो हम यहाँ पर क्रिएटेड एट कर लेते हैं and then guys updated at, ठीक है, अपडेटेड एट, ये मैंने यहाँ पर कर लिया। अब हम इनके टाइप्स बता देते हैं, लाइक इसकी लेंथ रख देते हैं इलेवन, क्योंकि ये तो बेसिकली आईडी है, एंड then इसको हम दे देते हैं प्राइमरी की, ठीक है। तो ये हमारी प्राइमरी की बन चुकी है। अब चैनल आईडी को यहाँ पर हम रखेंगे वेरकर में, क्योंकि यहाँ पर गाइज ये थोड़ी लंबी होती है, एंड then three hundred इसको भी देंगे और इसको भी हम वेरकर करेंगे, ठीक है। और टाइटल को हम वेरकर ही देंगे, जिसका हम लेंथ रख देते हैं थ्री हंड्रेड, और डिस्क्रिप्शन को हम रख देंगे टेक्स्ट, क्योंकि डिस्क्रिप्शन ना काफ़ी बड़ा हो सकता है, ठीक है। तो इसलिए हम इसका डिस्क्रिप्शन जो है हम टेक्स्ट रख देते हैं, ठीक है। थंबनेल्स को आप चाहें तो लॉन्ग टेक्स्ट रख सकते हो, ठीक है। तो आप लॉन्ग टेक्स्ट रख सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आप इसको भी लॉन्ग टेक्स्ट रख सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। पब्लिश्ड एट को आप वेरकर रख लीजिए, क्योंकि यहाँ पर एक डेट ही आएगी, ठीक है। तो लाइक आप इसे हंड्रेड दे सकते हो, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। अभी एक क्रिएटेड एट अपडेटेड एट को आप यहाँ पर टाइम स्टैम्प दे दीजिए कि ये बाय डिफॉल्ट जो है आपके टाइम स्टैम्प को ले लें, ठीक है। तो यहाँ पर हम दे देते हैं करंट टाइम स्टैम्प, यहाँ पर भी हम दे देते हैं करंट टाइम स्टैम्प, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, इस टेबल को मैं कर देता हूँ सेव। एंड नेक्स्ट वन मेरी क्रिएट होने वाली है, जिसका नेम रहने वाला है, जिस टेबल का नेम मैं रखूंगा उसका नाम रखूंगा, लाइक मैं यहाँ पर न्यू करता हूँ, जिसमें मेरी वीडियोज स्टोर होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं कर लूंगा table playlist, table playlists videos, ठीक है, ये हम रखेंगे। एंड then यहाँ पर हमारे कुछ कॉलम्स होंगे, तो लाइक मैंने यहाँ पर एट कॉलम्स ऐड कर लिए हैं, अभी इनकी हमें ज़रूरत पड़ने वाली है। फर्स्ट वन is ID आपकी आएगी, ठीक है। आईडी होने के बाद फिर आपकी प्लेलिस्ट आईडी आएगी कि भाई जो वीडियो आ रही है वो किस प्लेलिस्ट आईडी की है, वो हमें यहाँ पर स्टोर करनी है, ठीक है। प्लेलिस्ट आईडी के बाद एक ई टैग होता है, ठीक है, ये मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, मैंने ऑलरेडी यूज़ किया हुआ है। तो ई टैग एक आईडी होती है, काफ़ी बड़ी होती है, ठीक है, उसको हम यहाँ पर स्टोर करेंगे। एक होती है अदर आईडी जिसका नेम नहीं होता, हालांकि आईडी होती है, उसका एक नेम होता है आईडी, पर वो भी काफ़ी बड़ी होती है, उसको भी हम यहाँ पर स्टोर कराएंगे, इसलिए मैंने यहाँ पर अदर आईडी रख ली है, ठीक है। हम इसके लिए सारी की सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ सेव कराएंगे। And next one is description, तो ये डिस्क्रिप्शन आ गया। फिर नेक्स्ट वन is आपका थंबनेल्स, कि आपके वीडियो के ये रिलेटेड जो थंबनेल्स होंगे वो आपके आ गए। फिर आपकी होगी वीडियो आईडी कि भाई वीडियो आईडी क्या है उसकी, और एक होता है आपका पब्लिश डेट, ठीक है। पब्लिश डेट इसलिए क्योंकि आपकी जब वीडियो पब्लिश की गई है वो कौन सी डेट को की गई है, ठीक है। नेक्स्ट वन is आपका created at, and then next one is आपका अपडेटेड एट। तो ये बेसिकली आपका स्ट्रक्चर रहने वाला है इसका, इसमें आपका ID, playlist ID, e tag, other ID, title हो गया, डिस्क्रिप्शन हो गया, थंबनेल्स हो गया, वीडियो आईडी, पब्लिश डेट हो गया, ठीक है। इसको हम इलेवन दे देते हैं क्योंकि ये तो बेसिकली आईडी बनने वाली है, इसको हम यहाँ से जा करके इसको प्राइमरी की प्रोवाइड कर देते हैं, ठीक है।
तो नीचे जाएंगे एंड then यहाँ पर इसको मैं प्राइमरी की असाइन कर देता हूँ, ठीक है। तो ये मैंने प्राइमरी की असाइन कर दिया है। Next one is published at, इसको हम सॉरी प्ले लिस्ट आईडी, इसको हम 300 रखेंगे, ठीक है, क्योंकि ये बेसिकली बड़ी आईडी होती है, एक ये भी होती है। इसको हम रखेंगे ई टैग को हम 300 प्रोवाइड कर देते हैं। And then next one is आपकी अदर आईडी, अदर आईडी को हम यहाँ पर 500 देंगे क्योंकि ये काफ़ी बड़ी होती है, ठीक है। तो बेसिकली मान के चल रहा हूँ मैं 500 दे रहा हूँ, ठीक है। टाइटल को हम दे देते हैं लाइक टाइटल तो बेसिकली आपका 300 से ज़्यादा ही नहीं होगा, आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन आप टेक्स्ट दे दीजिए, तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ टेक्स्ट यहाँ से ये रहा, ठीक है। नेक्स्ट वन इज आपका क्या है यहाँ पर थंबनेल्स, ठीक है। थंबनेल्स को आप चाहें तो टेक्स्ट दे दीजिए, चाहे लॉन्ग टेक्स्ट दे दीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। वीडियो आईडी को आप बेयर केयर में रख लीजिए, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। वीडियो आईडी आपको हमेशा मिल जाती होंगी देखने को। तो वीडियो आईडी लाइक मैंने 200 दे दी, हालांकि इतनी बड़ी नहीं होती है पर आप रख सकते हो, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। पब्लिश्ड एट को आप लाइक 100 दे दीजिए एंड क्रिएटेड एट को आप दे दीजिए यहाँ पर टाइम स्टैम्प एंड इसको भी दे दीजिए आप टाइम स्टैम्प, ठीक है। इसको हम दे देते हैं करंट टाइम स्टैम्प, इसको भी हम दे देते हैं करंट टाइम स्टैम्प, हम क्योंकि बेसिकली एंटर नहीं करवाएंगे अपने आप से, ठीक है। तो यहाँ पर मैं कर देता हूँ सेव और हम इसका थोड़ा स्ट्रक्चर देख लेते हैं कि हमारा स्ट्रक्चर क्या बना है। देख सकते हैं यहाँ पर इतना बढ़िया तरीके से हमारा बन चुका है, ठीक है। ये तो हमने बात कर ली है डेटाबेस सेटअप पे की। अब हम बात कर लेते हैं अपने प्रोजेक्ट के अंदर हमें क्या-क्या चीज़ें चाहिए होंगी, ई एन वी फाइल के अंदर हमें वो चीज़ें रखनी होंगी, ठीक है। तो सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि आपके चैनल आईडी क्या है। बेसिकली आपको सभी को पता है, आप किसी भी चैनल यूट्यूब चैनल पर जाते हो, आप ब्राउजर में खोलोगे तो आपको ऊपर उसकी चैनल आईडी मिल जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर आप प्रोवाइड कर दीजिए चैनल आईडी कि भाई ये चैनल आईडी है मेरी, ठीक है। तो आपने यहाँ पर प्रोवाइड कर दी चैनल आईडी जिसको आपने स्ट्रिंग में लिख दिया, ठीक है। तो यहाँ पर आप लिख दोगे, फिर आप यहाँ पे लिखोगे यूट्यूब की, ठीक है, जो कि आपको यूट्यूब की कहाँ से मिलेगी, जो कि आपको वहाँ से एपीआई की बनेगी, सॉरी जब आप एपीआई बनाओगे यहाँ से, यहाँ से बनाओगे ना डेटा API V3, तब आपको मिल जाएगी वो एपीआई की, ठीक है। तो वो आपको यहाँ पर प्रोवाइड कर देनी है। नेक्स्ट वन is आपका बेस यूआरएल क्या होने वाला है, ठीक है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। तो बेस यूआरएल आपको प्रोवाइड करना है। बेस यूआरएल आपका क्या होने वाला है, जो कि मैं यहाँ पर टाइप कर रहा हूँ H T T P S colon colon slash slash colon slash slash होता है basically W W W dot sorry W W dot Google A P I, ठीक है, ये होता है dot com and then slash Google A P I dot com होता है, ठीक है, स्लैश फिर आपको लगाना है YouTube and then slash V three, ठीक है। ये आपको क्या है, ये बेस, बेस यूआरएल, इसके बेस पर ही आगे हम वर्क करेंगे। तो यहाँ पर हम स्लैश लगा करके चलते हैं लास्ट में।
क्योंकि ये हमें आगे यूज़ करना है, ठीक है। जब भी हम यूट्यूब से डेटा लेंगे तो हमारा ये बेस यूआरएल होने वाला है एपीआई जब हम कॉल करेंगे, ठीक है। उसके बाद हम अपना डेटा कुछ भी है जो अपेंड करा देंगे, ठीक है। तो बस इतना काम करना है आपको। अभी आपको चैनल आईडी आपको यहाँ पर डाल देनी है, यूट्यूब की आपको यहाँ पर डाल देनी है जो कि आपको वहाँ से मिल जाएगी। बेस यूआरएल आपको यहाँ पर बता देना कि भाई ये मेरा बेस यूआरएल। अब जब भी आप ये बता देते हो और आप अपना यहाँ पर क्या करेंगे, डेटाबेस का नेम और यहाँ पर बता देंगे, लाइक मेरा जो है डेटाबेस का नाम है वो है यूट्यूब प्रोजेक्ट, ठीक है। तो ये मेरा नेम हो गया एंड then ये मेरा आपका चैनल आईडी यूट्यूब की एंड बेस यूआरएल जो कि मैं बाद में डाल लूँगा सिक्योरिटी पर्पस के रिलेटेड, ठीक है। एंड then guys ये तो आपका डेटाबेस वगैरह सेटअप कर दिया है, बेसिकली आपका प्रोजेक्ट सेटअप हो चुका है। और आप एक बार क्या करें, आप यहाँ से PHP artisan config colon clear जरूर कर दें, ठीक है। इससे क्या होगा, ये ए एन वी के अंदर जो कैसे होता है वो आपका क्लियर हो जाएगा और ईजिली आपके जो वेरिएबल्स हैं यहाँ से कॉल हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप अपनी चैनल आईडी यूट्यूब की डाल के देख लीजिएगा और अपने चैनल पर एक दो वीडियोस अपलोड करिए, कुछ प्लेलिस्ट अपलोड करिए, ठीक है, क्योंकि आगे हम इन्हीं के साथ खेलने वाले हैं, ठीक है। तो I hope आपको प्रोजेक्ट सेटअप समझ में आ चुका होगा। अगर फिर भी आपको कोई क्वेरी लगती है कि आप पर एपीआई नहीं बन रही है या कुछ भी है तो आप कमेंट जरूर कर सकते हैं। सो थैंक यू गाइस, मिलते हैं हम नेक्स्ट लेक्चर में।